याद कीजिए क्लास टेंथ में आपने ये ट्रेबल किया था, वहाँ पर आपकी जो साइन की हाईएस्ट डिग्री थी वो आपके पास ओनली 90 डिग्री थी, राइट, उसके बाद नहीं थी। ऐसे ही हमने डिग्री में अब तक देखा है कि 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री तो ऐसे है ही है हमारे पीछे वाले में। अगर इन्हें रेडियन में करना हो तो हमें क्या करना होगा, जैसे 90 को हम लिख सकते हैं पाई बाय टू, क्यों? क्योंकि पाई की जो वैल्यू है होती है हमारे पास 180 डिग्री। तो ऑटोमेटिकली जब हम 180 को डिवाइड कर देंगे 2 के साथ तो हमारे पास रेडियन में आ जाएगा ये 90 डिग्री कितने में हो जाएगा, वन बाई टू में, ठीक है। ऐसे ही 60 डिग्री रेडियन में कन्वर्ट होगा पाई बाय थ्री में, 45 डिग्री रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा पाई बाय फोर करने से, 30 डिग्री रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा जब हम पाई ओवर सिक्स करेंगे, 0 डिग्री तो 0 डिग्री ही रहने वाला है, ठीक है। चलो यहाँ तक तो हमने क्लास टेंथ में किया ही था कि 90 डिग्री तक वैल्यू साइन की कैसे निकालती है, साइन 0 0 होता है, साइन 30 वन बाई टू होता है, साइन 45 वन ओवर अंडर रूट टू होता है, साइन 60 अंडर रूट थ्री बाई टू होता है और साइन 90 डिग्री 1 होता है। ये कैसे है, अगर नहीं आता है तो आप क्लास टेंथ के यूनिट नाइन्थ में प्लेलिस्ट में जाकर, यूनिट एट्थ में, सॉरी यूनिट एट्थ में जाकर इसे आप सीख सकते हो कि हम कैसे बनाते हैं। ये कॉस का मालूम है कि साइन का उल्टा होता है, ठीक है, ये मैंने यहाँ पर under root three, under root three by two यहाँ पर, और ये यहाँ पर, और ये वन बाई टू और जीरो। टेन थीटा की वैल्यू कैसे आती थी, इन दोनों को डिवाइड करके, जीरो को वन से डिवाइड करेंगे तो जीरो, वन ओवर टू को डिवाइड करेंगे under root three by two से, ये थ्री टू से टू कैंसिल हो जाएगा, one over under root three आ जाएगा। वन ओवर अंडर रूट टू को डिवाइड करेंगे वन ओवर अंडर टू से, ये काट कर कितना आने वाला है, वन आने वाला है। Under root three by two को डिवाइड करके वन बाई टू से, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो ये ओनली बचेगा अंडर रूट थ्री। वन जीरो से डिवाइड नहीं हो सकता तो मतलब ये क्या है, नॉट डिफाइंड है। अब बात आती है कि अब हमारे पास तीन और वैल्यू है जो हमने क्लास 11th में करनी है। 90 डिग्री के बाद आपके पास आएगा पाई, जो 180 डिग्री होता है हमें मालूम है, यहाँ पर हमने पहले ही देख लिया है। उसके बाद आएगा 270 और उसके बाद आएगा 360। ये तो बहुत आसान है, बस थोड़ा सा सीख लो कैसे। मेन बात आपको ये जो पांच एंगल है 0, 30, 45, 60, 90, ये जो है ये आने चाहिए। उसके बाद तीन तो आ ही जाने, क्योंकि अब ये देखो ये जो 180 डिग्री होता है ये हमारा 0 डिग्री का वाला ही होता है, ये सब कुछ यही होता है, बट सिंबल जो है वो माइनस का होगा। 0 माइनस की नहीं हो सकती तो मतलब ये 0 का 0 होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर 1 है, यहाँ पर हम क्या लिख देंगे माइनस का 1, और ये यहाँ पर 0 है तो 0 का 0 ही रहने वाला है, ठीक है। होगी बात क्लियर में, मतलब क्या है माइनस में जाने वाला है।
उसके बाद दूसरे देखते हैं। ये जो 270 वाला है, ये जो 270 डिग्री वाला है, ये होता है इसका माइनस में, नेगेटिव में चलेगा 19 का, ठीक है। ये क्या होगा, 90 का, सॉरी 90 का। ये जो 270 का एंगल बना है ये सेम टू सेम हूबहू 90 का ही होता है, बस सिंबल जो है वो माइनस का। तो यहाँ पर क्या है, वन है, तो यहाँ पर आएगा माइनस का वन, जीरो तो जीरो ही चलने वाला है क्योंकि माइनस जीरो तो वह नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड ही रहने वाला, चाहे नेगेटिव में चाहे चाहे वो पॉजिटिव में जाए। अब ये जो टू पाई वाला है ये सही यही है बिल्कुल पाई वाला, बट यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि पाई तो पाई रहने वाला है, पाई की वैल्यू यहीं पर लिख लेंगे, साथ में साथ टू के साथ हम क्या करेंगे, इसे मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे कि ज़ीरो को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आने वाला है, और यहाँ पर यहाँ पर ज़ीरो को टू से डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आने वाला है। यहाँ पे स्टूडेंट साइंटिफिकली बात प्रूफ है कि जब आप टू को माइनस वन के साथ मतलब मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट में माइनस टू आने वाला है, बट यहाँ पर वैल्यू साइंटिस्ट ने वन निकाल रखी है। कैसे निकाल रखी है कुछ मतलब ये अभी तक पता नहीं है, ठीक है, किसी को। तो ये जो वैल्यू है यहाँ पर आपको जस्ट माइंड में रखना है कि आप यहाँ पे माइनस टू नहीं आने वाला, ठीक है, यहाँ पर आपका वन आने वाला है। साइंटिफिकली प्रूफ है ये वैल्यू के कॉस थीटा की 360 के एंगल पर वैल्यू जो है वो वन चलती है, ठीक है, ये बात साइंटिफिकली प्रूफ है। आई होप आपको ये टेबल के बारे में यहाँ पर पता चल गया होगा। जैसे हमने क्लास टेंथ में यूज़ किए थे कि साइन 45 की वैल्यू वन बाई अंडर टू लिखते हैं, कॉस 60 की वैल्यू वन ओवर टू लिखते हैं, सेम काम ये यहीं भी वैसा ही है। जैसे हम लिखेंगे यहाँ पर कॉस 36 की वैल्यू बोल लिखने को बोला जाएगा तो हम वन लिख देंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे करके सब कुछ चलने वाला है। चलो अब बढ़ते हैं आगे। पीछे वाला काम तो वहीं से हो गया जहां से क्लास टेंथ में हुआ था और आगे कुछ भी नहीं किया। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारी trigonometry की ए मानकर चलो, बी मान के चलो, सी मान के चलो, कुछ भी मान के चलो, ये दिख रहा है यहाँ से trigonometry का मेन संग्राम जो है वो शुरू हो जाता है। अगर इसको क्लास 11th में ना समझा जाए तो ये बात बिल्कुल भूल जाए कि आगे चलकर कहीं भी आप trigonometry का चैप्टर कर पाओगे, हालांकि आपको हर एक क्लास में दिखेगा। साइन कन्वेंशन है। यहाँ पर सबसे पहले एक बात याद कीजिए कि after school to college, after school to college, ये बात आपको याद में करनी है। उसके बाद आपको ये मालूम है कि ये आपकी एक्स एक्सिस होती है और ये आपकी वाई एक्सिस होती है। यहाँ पर जब हम इसकी तरफ बढ़ते हैं तो ये ज़ीरो से स्टार्ट हुए तो पहुंचे 90 पर। 90 का हमें मालूम है कि पाई बाई टू होता है रेडियन की फॉर्म में। उसके बाद हम इसके नीचे की तरफ गिरे और यहाँ पर पहुंचे वन एट्टी डिग्री के एंगल पर, जो रेडियन में होता है पाई की फॉर्म में।
उसके बाद इसके नीचे और आए तो वहाँ पर जब नीचे पहुँचे तो हमारे पास यहाँ पर एंगल बनना है 270 का, पाई में होता है थ्री पाई बाई टू, अभी देखा है ऊपर हमने, ठीक है। यहाँ पर जब हम यहाँ पर ऐसे बढ़ गए तो टोटल हमारे पास एक सर्कल क्रिएट हो गया है। तो हमारे, हमें मालूम है कि सर्कल के बीचों बीच बनने वाले होल एंगल कितने के होते हैं, 360 डिग्री के होते हैं, जिसे हम रेडियन में जनरली किस में लिखते हैं, 2 पाई में लिखते हैं। इतनी बात हुई क्लियर में। उसके बाद आपको ये बात याद करनी थी आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, मालूम है आपको क्लास नाइन्थ में किया था। ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट होता है, ये आपका थर्ड होता है और ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट होता है, ठीक है। यहाँ पर लिखा आफ्टर, उसके बाद यहाँ पर स्कूल, यहाँ पर टू और यहाँ पर कॉलेज। याद कीजिए क्लास टेंथ में आपने एक फॉर्मूला किया था कि साइन 90 डिग्री माइनस का थीटा वो होता है आपका पॉजिटिव में कॉस थीटा, है ना, पॉजिटिव में कॉस थीटा था। अब देखो 90 माइनस थीटा, 90 माइनस थीटा मतलब इस क्वाड्रेंट में आ गया, फर्स्ट में आ गया वो, क्योंकि थीटा माइनस हुआ है तो मतलब यहाँ पर लाई कर रहा है, जो आपका थीटा है वो इसमें लाई कर रहा है, तो यहाँ पर जो आपका कॉस थीटा वो क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव आया ना, क्यों आया? क्योंकि यहाँ पर उन्होंने बोला है कि ऑल पॉजिटिव। यहाँ पर क्या है, हमारे सभी थीटे जो है, जो sine, cos, tan, cot, secant, cosecant सभी वो क्या आने वाले हैं, पॉजिटिव होते हैं। तो आपके यहाँ पर जितने भी आते थे कॉस 90 माइनस थीटा वो होता था साइन थीटा, है ना, तो ऐसे ही टेन 90 माइनस थीटा वो होता था कॉट थीटा। तो ये जो सभी आते थे ये सब किस में आते थे, पॉजिटिव में आते थे। अब पॉजिटिव में क्यों आते थे? क्योंकि यहाँ पर जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है, यहाँ पर जो सब कुछ है वो किस में है, पॉजिटिव में है, ठीक है। आफ्टर से आपने याद कर लेना है ऑल पॉजिटिव, स्कूल से याद करना है कि साइन और उसका रेसिप्रोकल कोसेक, ये वाला, ठीक है, वो क्या है, ये दोनों पॉजिटिव होने वाले हैं और कोई नहीं, बाकी सभी नेगेटिव में चलेंगे। उसके बाद टू से याद करना है टेन और उसका रेसिप्रोकल कॉट, ये वाला, है ना, ये वाला, ये दोनों क्या है, पॉजिटिव होने वाले हैं, बाकी सभी नेगेटिव में चलेंगे। उसके बाद कॉलेज, कॉलेज से याद करना है कॉस और सेक, दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, ये पॉजिटिव रहने वाले हैं, बाकी सभी जो है वो नेगेटिव में चलेंगे, है ना। कैसे, मान लो ऐसे कर लेता हूँ मैं, जैसे कर लेता हूँ, यहाँ पर देखो, मान लो ऐसे कर लेता हूँ tan tan ninety plus theta, तो ये मेरा रिजल्ट क्या आने वाला है, कॉट थीटा आने वाला है, है ना, कॉट थीटा आने वाला है। तो कॉट थीटा तो आ जाएगा 90 प्लस थीटा, मतलब इस क्वाड्रेंट में आ गया, ठीक है, सेकंड में आ गया। यहाँ पर क्या है, साइन और कोसेक ओनली पॉजिटिव है, बाकी सभी नेगेटिव में चलने वाले हैं, तो ये रिजल्ट, रिजल्ट मेरा किस में आने वाला है, नेगेटिव में आने वाला है, ठीक है। साइन समझ में बात आ गया कि कैसे क्या चलना है। सेम मान लीजिए ऐसे आ जाता, मेरे पास आ जाता टेन 80 डिग्री प्लस थीटा, तो रिजल्ट में मेरे पास क्या आने वाला है, कॉट थीटा। अब पॉजिटिव के नेगेटिव यहाँ पर आ रहा है थर्ड क्वाड्रेंट में, क्योंकि ये, अ, 180 डिग्री प्लस थीटा मतलब यहाँ पर थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो यहाँ पर क्या है मेरा टैन और कॉट पॉजिटिव है, बाकी सभी नेगेटिव चलने वाले हैं, तो मतलब यहाँ मेरा कॉट क्या आने वाला है, पॉजिटिव आने वाला है। आई होप आपको ये समझ में लगा होगा। एक बार मैं आपको फिर दोबारा समझा देता हूँ, क्योंकि ये जो मेरा सबसे इंपॉर्टेंट काम है इस क्लास का, ठीक है। यहाँ पर क्या है, हमने एक बात याद करनी है कि school, after school to college, है ना, आफ्टर स्कूल टू कॉलेज याद करना है हमने। जब हमने ये याद कर लिया उसके बाद हमें मालूम है कि ये हमारी एक्स एक्सिस होती है और ये हमारी वाई एक्सिस होती है। 0 डिग्री, 90 डिग्री, 180 डिग्री और 270 डिग्री। यहाँ पर वापस पहुंचे तो आएगा 360 डिग्री। यहाँ पर आफ्टर से याद करना है कि हमारे जितने भी एंगल होते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में वो सभी पॉजिटिव चलने वाले हैं, साइन कॉस टैन जितने भी हैं। सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा सिर्फ साइन और कोसेक थीटा ही पॉजिटिव चलने वाला है। उसके बाद थर्ड जो है वहां पर हमारा टैन और कॉट ही पॉजिटिव चलने वाला है। फोर्थ क्वाड्रेंट में cos theta and secant theta ही हमारा जो है वो पॉजिटिव चलने वाला है। क्लास टेंथ में हमने इस, ये फॉर्मूले किए थे, रेंज फॉर्मूले, कि साइन 90 माइनस थीटा, यहाँ पर सब माइनस में था, तो जितने भी सम हुए थे हमारे फर्स्ट क्वाड्रेंट के हिसाब से किए गए थे, तो उसके अकॉर्डिंग क्या आने वाले, सब पॉजिटिव रिजल्ट आने वाले हैं। सब रिजल्ट क्या आने वाले हैं, पॉजिटिव आने वाले हैं। तो जितने भी आए थे cos theta, sine theta, cot theta, वो सभी जितने भी रिजल्ट थे वो कितने थे, पॉजिटिव में थे। अगर मान लीजिए हमारे पास ऐसा, अब ये टेन वाला है जो पॉजिटिव में आ जाता कि टेन 90 प्लस थीटा, तो रिजल्ट में तो कॉट ही आने वाला है, बट 90 माइनस थीटा यहाँ से आगे की तरफ बढ़ गया, 90 प्लस हो गया, तो मतलब क्वाड्रेंट कौन सा है, सेकंड। रूल के अकॉर्डिंग सेकंड क्वाड्रेंट में ओनली साइन पॉजिटिव चलने वाला है और कोसेक थीटा पॉजिटिव चलने वाला है। ऐसे आ जाता cosec theta, cosec theta, cosec 90 plus theta ये आ जाता, तो हमारे पास ये क्या बनने वाला है, सीकेंट थीटा। तो रिजल्ट क्या बनना है इसका, पॉजिटिव बनना है, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है कोसेक थीटा, सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग साइन और कोसेक की जो हमारे पॉजिटिव चलने वाले हैं, बाकी सभी जो है वह नेगेटिव चलने वाले हैं। आई होप आपको समझ में लग गया होगा कि साइन कन्वेंशन कैसे याद रखने हैं, हमने रूल कैसे उनके याद करने हैं। तो अब बढ़ते हैं आगे। जैसा कि आपको मालूम चली गया है कि रेडियन में पाई ओवर टू को हम 90 मानते हैं, तो ये हमारे पास ऐसा ही बन रहा है साइन 90 डिग्री माइनस थीटा, वो होता है कॉस थीटा, रेंज फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जैसा क्लास टेंथ में किया था। यहाँ पर आपको मालूम है कि साइन की कन्वेंशन जो भी है, हमारी कन्वर्जन है, वो कॉस के साथ होती है, टेन की कॉट के साथ होती है, सीकेंट की सीकेंट के साथ होती है, और इनका वाइस वर्सा आपस में चलता रहता है, ठीक है, इधर उधर होते रहते हैं रेंज फॉर्मूले में।
अब यहाँ पर जो नई बात है आपको याद में रखनी है कि ये जो आपकी कन्वर्जन होती है साइन की कॉस में और टेन की कॉट में, ये तभी पॉसिबल है अगर यहाँ पर जो थीटा है वो आपका ओनली 90 डिग्री का हो। अगर 80 डिग्री या 180 डिग्री या कोई भी और आ गया 270 डिग्री 360 डिग्री आ गया तो आपकी कन्वर्जन जो है पॉसिबल नहीं है। जैसे कि आप ये देख रहे हो, ठीक है, sine pi minus theta, pi क्या होता है 180, तो मतलब साइन 180 डिग्री माइनस थीटा वो आपका कॉस थीटा नहीं होगा, वो आपका साइन थीटा ही रहेगा। ये पॉसिबल तभी है अगर यहाँ पर क्या है ओनली आपके पास 90 डिग्री है। जैसे कि आप पहला देख रहे हो साइन 90 डिग्री प्लस थीटा, अब यहाँ पर प्लस हो गया है तो मतलब प्लस हो गया, तो यहाँ पर आप देखो साइन 90 प्लस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में चल रहा है, ये चल रहा है हमारा सेकंड क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट में। 90 प्लस थीटा इधर की बात होगी, यहाँ पर हमारा क्या बनना है, अब यहाँ पर देखो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन थीटा क्या चल रहा है हमारा पॉजिटिव, तो हमारा रिजल्ट क्या आने वाला है पॉजिटिव में आने वाला है। रिजल्ट पॉजिटिव में आने वाला है, ये नहीं मतलब यहाँ पर कॉस नेगेटिव है तो कॉस नेगेटिव डाल दो ना, रिजल्ट देखना है। साइन हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है तो 90 प्लस थीटा रिजल्ट के अकॉर्डिंग आना है कॉस थीटा और पॉजिटिव में आना है। Sine 90 minus theta cos theta, ये फार्मूला मालूम ही है। अब ये देखो साइन थ्री पाई ओवर टू, अब थ्री पाई तो बाई टू तो 90 है ना, अब थ्री के साथ ओनली मल्टीप्लाई हुआ है तो ये बात हम हमें मैटर नहीं करती। सो 90 प्लस थीटा क्या बनने वाला है, कॉस थीटा बनने वाला है। सेम ऐसे ही tan 90 plus theta is equal to minus का कॉट थीटा। अब ये देख लो tan 90 plus theta, 90 plus theta ये चलने वाला है सेकंड क्वाड्रेंट में, क्वाड्रेंट में सेकंड में साइन 90 प्लस थीटा इधर आ गया, इधर tan क्या चल रहा है नेगेटिव चल रहा है, tan क्या चल रहा है नेगेटिव चल रहा है, तो रिजल्ट हमारा किस में आने वाला है नेगेटिव में, तो रिजल्ट क्या आ रहा है हमारा ऐसे में माइनस का कॉट थीटा। तो ऐसे एक्सरसाइज का बेसिक वर्क हुआ है। समझ में लगा है तो अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, अगर समझ में नहीं लगा तो मुझे वीडियो के कमेंट में जरूर बताना, क्योंकि मैं इसको आप दोबारा समझा दूंगा। Thank you so much.